हेलो फ्रेंड, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग। आज हम लोग current affairs, December से हम लोग current affairs स्टार्ट करेंगे और इसमें हम लोग फर्स्ट वीक के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल करेंगे। जैसे पहला प्रश्न है, हाल ही में बीएसएफ ने अपना सत्तावनवां स्थापना दिवस कब मनाया? तो बीएसएफ डे के भी नाम से जाना जाता है, ये किस दिन मनाया गया? एक दिसंबर को। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य ने भारत का पहला प्रमाणित जैविक फल कीवी लॉन्च किया है? तो कीवी भैया किसने लॉन्च किया है? तमिलनाडु ने, नहीं अरुणाचल प्रदेश ने। किसने लॉन्च किया? अरुणाचल प्रदेश ने। अच्छा, अरुणाचल प्रदेश ने राज किया, लॉन्च किया है, तो आप लोगों को ये भी पता होना चाहिए अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? कौन है? पेमा खांडू। दूसरे आपको ये भी पता होना चाहिए कि अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? क्या है? ईटानगर। अच्छा, जनजाति की बात करें, अरे अररी नाम जनजाति यहाँ पे पाई जाती है। पक्के टाइगर रिजर्व, नामदफा टाइगर रिजर्व और पक्के राणा हॉर्नबिल फेस्टिवल और डोपरिज बिल, ये सारी चीज़ें यहीं पे हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसके द्वारा लिखित पुस्तक डेमोक्रेसी, पॉलिटिक्स और गवर्नेंस का विमोचन हुआ है? तो डॉक्टर ए सूर्यप्रकाश, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पुस्तक है, तो इसको आप लोग याद रखिएगा। हाल ही में सेंडा मेसन किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है? बारबाडोस। अभी हम लोगों ने, हमने आप लोगों को याद होगा कि बताया था कि बारबाडोस जो था ये कैरिबियाई कंट्री और ये काफ़ी समय पहले आज़ाद हो गया था, लेकिन यहाँ पे राष्ट्रपति नहीं होता था। राष्ट्रपति नहीं होता था, इसका मतलब राष्ट्रपति यहाँ के जो राजा का जो मेन पद होता था वो किसको माना जाता था? सीधे जो ब्रिटेन की महारानी है एलिजाबेथ द्वितीय को ही ये लोग अपना सर्वोच्च वो मानते थे। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में श्री वे वेनेला सीतारमन सीताराम शास्त्री का निधन हुआ। वेनेला सीताराम शास्त्री का निधन हुआ, वे कौन थे? क्योंकि देखिए ये आप लोगों से प्रश्न पूछे जाते हैं कि ये किससे संबंधित थे, किससे संबंधित नहीं थे, तो आप लोग याद रखिएगा ये क्या थे? गीतकार थे। अच्छा, हाल ही में जारी डेटा के अनुसार देश के का सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब कौन बना है? तो देश का सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब कौन बना है? गुजरात। प्रश्न नंबर अगला, हाल ही में किस देश ने विश्व में अपनी सैन्य उपस्थिति बढ़ाने के लिए फ्यूचर सोल्जर आधुनिकीकरण योजना शुरू की है? तो किसने शुरू की है? यूके ने। अगला है, हाल ही में एड टेक स्टार्टअप गावी ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो वह गावी का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो कौन है? स्मृति मंधाना जी हैं।
और उसके बाद में अगला प्रश्न देख लीजिए। हाल ही में संजीव कौशल को किस राज्य के पैंतीसवें मुख्य सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? कौन है भैया? हरियाणा। अच्छा, प्रशांत कुमार अग्रवाल नए डीजीपी बने हुए हैं। हवाई टैक्सी शुरू करने वाला राज्य कौन सा है? तो भैया हरियाणा है। मेरा पानी मेरी विरासत योजना किसने शुरू की? हरियाणा ने, पानी बचाने के लिए। गोरख धंधा शब्द के इस्तेमाल पर किस राज्य ने प्रतिबंध लगाया? तो किसने लगाया है? हरियाणा ने लगाया। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने समाचार पत्र फेरी वालों के लिए सामाजिक सुरक्षा योजना की घोषणा की है? तो किसने की है? उड़ीसा ने की हुई है। अगला प्रश्न है, हाल ही में वॉलमार्ट फ्लिपकार्ट ने एमएसएमई का समर्थन करने के लिए किस राज्य सरकार के साथ साझेदारी की है? वो राज्य कौन सा है? हरियाणा है। अच्छा, हरियाणा की राजधानी क्या है? मध्य नहीं, वह राज्य एमएसएमई के समर्थन करने के लिए कौन सा राज्य है? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश का राजधानी क्या है? भोपाल। अच्छा, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? शिवराज सिंह चौहान, इन्हीं को मामा के नाम से। अच्छा, टाइगर स्टेट के नाम से कौन सा राज्य जाना जाता है? तो वो कौन सा है? एमपी है। ठीक, ये छोटी छोटी बातें ये आप लोगों को याद रखनी है। हाल ही में रोपवे सेवा शुरू करने वाला पहला भारतीय शहर कौन सा बना है? तो रोपवे सेवा शुरू करने वाला राज्य का शहर कौन सा बना है? वाराणसी। ठीक, और इसी के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए, कह रहा है हाल ही में रोहन बोपन्ना को किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्योत्सव पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो राज्योत्सव पुरस्कार से किसने सम्मानित किया है? कर्नाटक। अच्छा, उसके बाद में जोंग जलप्रपात के जीर्णोद्धार का निर्णय लिया गया यहीं पर। विश्व प्रसिद्ध मैसूर दशहरा उत्सव कहाँ मनाया जाता है? कर्नाटक में मनाया जाता है। दुनिया का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म हुबली में बना बन रहा है। ठीक, पहले का कहाँ था अगर हम लोग भारत की करते थे तो हमारा ये यूपी का गोरखपुर, ठीक, लेकिन अब दुनिया का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म हुबली पर बन रहा है। अगला है अलमाटी बांध, कृष्णा नदी पर है, और कृष्ण राज सागर बांध कहाँ है? कावेरी नदी पर है। नील कुरिजी के फूल 12 साल बाद कर्नाटक में खिले हैं। राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक में कर्नाटक शीर्ष पर है। ये भी अब बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट थे जो हमने लिख दिए, इनको आप लोग याद कर लीजिएगा।
अच्छा, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन इंटरपोल के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो कौन बने भैया? नासिर अल रायसी। इनको भी भैया याद रखिएगा। अगला है, हाल ही में राष्ट्रीय रक्षा कॉलेज का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? ये भैया काफ़ी इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय रक्षा कॉलेज किसे नियुक्त किया गया? मनोज कुमार मागो को। ठीक, उसके बाद में अब हम लोग आगे थोड़े प्रश्न देखते हैं। तो ये प्रश्न आ गए आप लोगों के लिए ये। हम्म अभी असल में हमारे पास वो माइक नहीं है और भी कुछ समस्याएँ हैं, तो पीडीएफ इधर की उधर हो जाती है, इस चीज़ का थोड़ा वो रहता है। अगला प्रश्न देखिए, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस कब मनाया गया? तो भैया अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस कब मनाया गया? तीन दिसंबर को। हाल ही में किस देश ने 2030 तक बाल विवाह समाप्त करने की घोषणा की है? बाल विवाह समाप्त करने किसने घोषणा की है? दक्षिणी सूडान ने। हाल ही में सशस्त्र सेना झंडा दिवस कारपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? कहाँ आयोजित किया गया है? नई दिल्ली में। अगला है, हाल ही में भारत और किस देश ने 6 दिसंबर को मैत्री दिवस के रूप में मनाने का फैसला किया है? तो भैया मैत्री दिवस किस किस देश के मनाया जाएगा? भारत और बांग्लादेश के बीच में। अच्छा, बांग्लादेश की राजधानी क्या है? ढाका। ठीक, अगला है, अच्छा वहाँ की प्रधानमंत्री कौन है बांग्लादेश की? शेख हसीना। हाल ही में किसानों को सह ऋण देने के लिए किस बैंक ने अडानी कैपिटल लिमिटेड के साथ समझौता किया? तो किसने किया हुआ है? एसबीआई ने। हाल ही में किस राज्य सरकार ने जर्मनी के बवेरियन विश्वविद्यालय के साथ समझौता किया है? तो किसके साथ समझौता किया है? कर्नाटक के साथ। हाल ही में भारत सरकार ने गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लिए किस बैंक के साथ तीन हजार सात सौ बावन करोड़ रुपए का समझौता किया है? एडीबी। एडीबी का मुख्यालय कहाँ है? <clears throat> मनीला में। ठीक, और एडीबी का फुल फॉर्म क्या होता है? Asian development bank. हाल ही में किस बैंक ने first private infinite card launch करने की घोषणा की है? तो किसने है? H I D F C first bank है। ठीक, उसके बाद में हम लोग आगे बढ़ते हैं। हम्म, ये प्रश्न भी थोड़ा आगे पीछे हो जाते हैं, इन चीज़ों को थोड़ा ध्यान रखना। हाल ही में भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले के चालीसवें संस्करण में किस राज्य ने स्वर्ण पदक जीता है? तो किस राज्य ने जीता है भैया? बिहार ने। हाल ही में किसने इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड के निदेशक का पदभार संभाला है? पवन कुमार ने। तो इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड के निदेशक कौन बने हैं? पवन कुमार। हाल ही में किस राज्य की पुलिस को प्रेसिडेंट अवार्ड, कलर अवार्ड से सम्मानित किया गया? किसको? हिमाचल प्रदेश पुलिस को। हाल ही में फिनटेक फर्म किनारा कैपिटल ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो भैया फिनटेक के जो ब्रांड एम्बेसडर की अगर हम लोग बात करेंगे तो कौन है? रविंद्र जडेजा। उसके बाद में हाल ही में हॉर्नबिल महोत्सव कहाँ मनाया गया? कहाँ मनाया गया है? नागालैंड में। अगला है, हाल ही में अखिल भारतीय मराठी साहित्य सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? नासिक में। हाल ही में आईएमएफ ने किसे अपना पहला उप प्रबंध निदेशक नियुक्त किया है? तो भैया कौन है ये? गीता गोपीनाथ हैं। ठीक, उसके बाद में हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये हो गए हमारे, और हम्म, अगला प्रश्न, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बैंक दिवस कब मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय बैंक दिवस कब मनाया गया? चार दिसंबर को। हाल ही में आर्थिक सहयोग के लिए भारत ने किस देश के साथ चार सूत्री पैकेज तैयार किया है? किसके साथ में? श्रीलंका के साथ में। श्रीलंका के साथ में आया तो श्रीलंका के साथ आप लोगों को ये भी पता होना चाहिए श्रीलंका की राजधानी क्या है? कोलंबो। और श्रीलंका की दो राजधानी है और कोट्टीपुरम जयवर्धने भी है, और वहाँ के जो महिंद्रा राजपक्षे और गोटाबया राजपक्षे, ये दोनों भाई भाई हैं। यही एक प्रधानमंत्री हैं, एक राष्ट्रपति हैं। और आप लोगों को एक चीज़ और पता होनी चाहिए, अभी श्रीलंका के नागरिक की जो मतलब अभी पाकिस्तान में हत्या कर दी गई थी जो इस निंदा के आरोप में, तो ये भी एक मतलब पॉइंट आप लोगों को याद रखना है। ठीक, अगला है, हाल ही में बी डब्ल्यू एफ पुरुष प्लेयर ऑफ द ईयर किसे चुना गया है? तो विक्टर एक्सेलसन को। ठीक, हाल ही में किस देश ने अस्सी फ्रांसीसी निर्मित राफेल लड़ाकू विमानों के लिए समझौता किया है? यूएई ने।
हम लोग कितने खरीद रहे हैं? छत्तीस। और जबकि यूएई कितने खरीद रहा है? चालीस, अस्सी। ठीक, हम लोगों से जस्ट डबल भैया है। अगला भैया प्रश्न है, हाल ही में देश में निर्मित पहला सर्वर पेश किया गया, इसका नाम क्या है? रुद्र। हमारे देश के सर्वर का नाम क्या है? रुद्र। हाल ही में रतन टाटा को किस राज्य का सर्वोच्च नागरिक राज्य पुरस्कार दिया गया? तो कहाँ का दिया गया? असम का। असम की अगर हम लोग बात करें तो पर्यटन संजीवनी योजना किसने शुरू की है? असम ने। अगला है भैया वांचुआ महोत्सव कहाँ शुरू हुआ? असम में। धनवंतरी योजना, अरुण, अरुणोदोई नामक योजना शुरू हुई। भारत का एकमात्र गोल्डन बाघ कहाँ देखा गया? असम में। असम के लोक नृत्य भैया कौन कौन से हैं? बिहू है, बगरुम्बा है, भोराल है, झूमुर है। राज्य सरकार ने ओरुनोडोई योजना शुरू की। अगला है, हाल ही में 2021 एशिया यूथ पैरालंपिक में कशिश लाकड़ा ने कौन सा पदक जीता? कलिश, कशिश लाकड़ा ने कौन सा पदक जीता? स्वर्ण पदक। हाल ही में केंद्र सरकार ने किस वर्ष तक 10,500 जन औषधि केंद्र खोलने का लक्ष्य रखा है? किस वर्ष तक? 2025 तक। अगला है, हाल ही में किस राज्य में दस्तावेज पंजीकरण प्रणाली और वनाधिकार एप्लीकेशन लॉन्च की गई है? किसमें लॉन्च की गई है? त्रिपुरा में। हाल ही में N A R C L के नए अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? तो कौन है भैया? प्रदीप शाह। हाल ही में फ्यूचर इंडिया द्वारा जारी भारत की पचासवीं सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में कौन शीर्ष पर रही हैं? तो निर्मला सीतारमण। हाल ही में डिज्नी बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? डिज्नी बोर्ड की तो कौन है भैया? सुशांत सुसान आर्नोल्ड। उसके बाद में हम लोग आगे प्रश्न पे बात करते हैं। हाँ, अगला है, हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री कोनितेजी रोसैया का निधन हुआ है? ये कहाँ के होते हैं भैया? आंध्र प्रदेश। फलों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है? आंध्र प्रदेश। भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य कौन है? आंध्र प्रदेश।
आंध्र प्रदेश की स्थापना वैसे कब हुई थी? उन्नीस सौ छप्पन में हुई थी। जगन्ना विद्या देवी दीवेना योजना किसने शुरू की? आंध्र प्रदेश ने। पहला ऑनलाइन निष्ठा कार्यक्रम यहीं शुरू हुआ। कोलेरू और पुलिकट लेक कहाँ है? आंध्र प्रदेश में है। पापीकोंडा और श्री वेंकटेश्वर नेशनल पार्क कहाँ है? ये भैया यहीं पर है। हाल ही में दूरदर्शन केंद्र के अर्थ स्टेशन का उद्घाटन कहाँ हुआ है? गोरखपुर में। हाल ही में एक पारी में सभी दस विकेट लेने वाले तीसरे गेंदबाज कौन बने हैं? एजाज पटेल। उसके बाद में भैया हम लोग आगे बढ़ते हैं और आगे हम लोग बस लास्ट पे ही पहुँच रहे हैं, तो देख लेते हैं भैया इनको भी, इन प्रश्नों को भी, ताकि मतलब सारे प्रश्न जब हम लोगों ने पिछले वीक का लिया ही है तो सारे प्रश्न हो जाने चाहिए। अगला है, भारत में सर्वप्रथम किस राज्य ने कोविड के टीके की दूसरी खुराक के 100 परसेंट टीकाकरण का लक्ष्य हासिल किया? किसने किया है? हिमाचल प्रदेश ने। अगला है, फॉर्च्यून इंडिया द्वारा जारी भारत की 50, ये प्रश्न देखिए रिपीट हो गया, ये प्रश्न अभी हमने उसमें कराया हुआ था, कोई बात नहीं। तो भैया इसमें थोड़ा, हाँ ठीक। तीन दिसंबर 2021 को किसने उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में दूरदर्शन केंद्र के भू केंद्र का लोकार्पण किया? तो किसने भैया? योगी आदित्यनाथ और अनुराग ठाकुर दोनों लोगों ने किया। अगला है, किसके द्वारा निम्नलिखित Naoroji pioneer of Indian nationalism को कमला देवी चट्टोपाध्याय एनआईएफ पुरस्कार 2021 के लिए चुना गया? दिनयार पटेल को। ठीक, तो दिनयार पटेल को जब चुना ही गया है तो अगला हम लोग प्रश्न देख लेते हैं। अगला है, पाँच दिसंबर को इंडोनेशिया के बाली में आयोजित B W F world tour final 2021 में महिला एकल का खिताब किसने जीता? एन सेयांग ने। प्रतिवर्ष विश्व मृदा दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो पाँच दिसंबर को। अगला है, चार दिसंबर 2021 को विनोद दुआ का निधन हुआ, हो गया। वह एक थे, वो क्या थे? पत्रकार थे। असम राज्य सरकार द्वारा 2021 में असम का सर्वोच्च नागरिक सम्मान असम वैभव किसे प्रदान किया गया? तो रतन टाटा को प्रदान किया गया।
उसके बाद में ये प्रश्न हो गए हैं। हाँ, 2021 में संविधान दिवस के अवसर पर किसने भारतीय संविधान पर आधारित ऑनलाइन पाठ्यक्रम का शुभारंभ किया है? तो किसने किया? किरण रिजिजू ने। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवी दिवस मनाया जाता है, कब मनाया जाता है? 5 दिसंबर को। हम्म, अगला है, प्रतिवर्ष 1 से 10 दिसंबर तक भारत के किस राज्य में हॉर्नबिल उत्सव मनाया गया? तो कहाँ मनाया गया? नागालैंड में। वर्ष 2021 से हर साल भारत बांग्लादेश मैत्री दिवस कब मनाया जा रहा है? 6 दिसंबर को। तो दोस्तों आज का ये हमारा प्रयास कैसा रहा आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और जो भी इसमें आप लोगों के सुझाव होंगे वो ज़रूर स्वीकार किए जाएंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो हमारा कैसा रहा उसके लिए आप लोगों को धन्यवाद कि आप लोग हमारे वीडियो पे इतना प्यार देते हैं और हमारे वीडियो अगर पसंद आता है तो उसको लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें। Okay, thank you.